Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो Yuvraj Batch चल रहा है और आज युवराज का टेस्ट हो रहा है यहाँ पे, और जिस चैप्टर का नाम है कैपिटल, हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर सवाल आएँगे युवराज से और युवराज जो है जवाब देंगे। इस तरफ हो जाइए आप। चलिए युवराज, तो आपका पहला सवाल है, इधर देखिए युवराज, आपका पहला सवाल है कि जम्मू एंड कश्मीर की राजधानी क्या है, कैपिटल?
श्रीनगर।
बिल्कुल सही। मैं आपको बता देता हूँ युवराज की जम्मू एंड कश्मीर, आप जवाब देने के बाद फिर देख सकते हैं। ओके, जम्मू एंड कश्मीर की दो राजधानी होती हैं। ठंड के समय में जो कैपिटल होती है इसकी जम्मू हो जाती है, और गर्मियों के समय में इसकी कैपिटल क्या होती है? श्रीनगर। तो इसकी दो कैपिटल हैं। ये इंडिया का सबसे टॉप स्टेट है। ओके, और जम्मू एंड कश्मीर से लगती हुई जो हमारी बॉर्डर है, तो हमारी जम्मू एंड कश्मीर की बॉर्डर जो होती है तीन कंट्री के साथ शेयर होती है। देखिए जम्मू एंड कश्मीर से हमारा पाकिस्तान टच है। क्या टच है?
पाकिस्तान।
जी हाँ, तो यहाँ से थोड़ा सा पाकिस्तान टच है, हल हल ये या देखिए यहाँ से पाकिस्तान टच है, और इतना जो पार्ट बच रहा है इसके नीचे जो जगह है ये है अफगानिस्तान।
पीओके का है
ये क्या है?
अफगान
अफगानिस्तान। तो ये जो पार्ट टच हो रहा है ये जम्मू एंड कश्मीर का इतना सा पार्ट यहाँ से, यहाँ से अफगानिस्तान है। इसके बाद ये क्या लगा हुआ है? पाकिस्तान। ओके, और इसके बाद जो होता है यहाँ के बाद इस तरफ की पूरी एंड पार्ट जो जम्मू कश्मीर का, यहाँ से देखिए आप पूरा का पूरा इधर से लेकर के जो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट है चाइना का। क्या नाम है?
चाइना।
चाइना, ठीक ना। तो इंडिया के जो नेबर कंट्री, यहाँ से तीन कंट्रीज आपको दिख रही हैं इस मैप में, पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड चाइना, ठीक है ना।
और वो पीओके, पीओके
ओके, देखिए पीओके जो पार्ट है वो यहाँ पर जो पार्ट है इसको बोलते हैं पीओके, जो पाक ने ऑक्यूपाइड कर रखा है, धोखे से हमसे छीन रखा है। ओके, तो ये पार्ट जो इसके ऊपर का जो पार्ट है एकदम से वो पीओके है, मगर वो इसको इंडिया के नक्शे में ही अभी माना जाता है और आगे चल के उसको इंडिया भी कैप्चर कर लेगा। ओके, चलिए तो सवाल पूरा हो गया। वापस आप देखिए इस तरफ, हिमाचल प्रदेश की कैपिटल बताइए।
हिमाचल प्रदेश।
जी हाँ, हिमाचल प्रदेश की, बिल्कुल गलत जवाब। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला। बहुत ही हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला, बहुत सुंदर सा शहर है ये।
उसमें नहीं लिखा था।
ओके, हिमाचल प्रदेश जिसे वैली ऑफ फ्लावर्स भी, सॉरी वैली ऑफ फ्रूट्स भी कहते हैं। ओके, फूलों की घाटी, क्या बोलते हैं?
की
फलों की घाटी, सॉरी फलों की। तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला है। आई बात समझ में ना। चलिए उसके बाद आता है चंडीगढ़। बताइए चंडीगढ़ की कैपिटल क्या है?
चंडीगढ़ की पंजाब चंडीगढ़।
पंजाब की कैपिटल, सॉरी पंजाब की, बिल्कुल सही बात है, पंजाब की कैपिटल चंडीगढ़ है।
आपने
और मैं आपको बता दूं चंडीगढ़ खुद में यूनियन टेरिटरी है। यूनियन टेरिटरी मतलब जहां दिल्ली का शासन चलता है, प्रधानमंत्री का। ओके, तो चंडीगढ़ जो है, चंडीगढ़ पंजाब की कैपिटल है और साथ ही साथ चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी भी है। ओके, then उसके बाद उत्तराखंड की कैपिटल बताइए।
छत्तीसगढ़।
बिल्कुल गलत, उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून है। देखिए पहले ये यूपी के साथ में था, अब ये यूपी से अलग हो गया। ओके, पहले देखिए ये यूपी है, यूपी के साथ में था, अब उत्तराखंड ये अलग हो गया। ये देखिए यहीं पर केदारनाथ, बद्रीनाथ, अमरनाथ और गंगोत्री, यमुनोत्री, ओके, अमरनाथ नहीं है ना, अमरनाथ तो जम्मू एंड कश्मीर में आता है।
कुछ।
इस पार्ट में ये पूरे के पूरे जो हैं यहाँ पे मंदिर हमारे जो चारों धाम होते हैं वो यहीं पर स्थित हैं। ओके, गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ, ठीक है ना। और इसके नेबर में कौन है? चाइना। इसके नेबर में कौन है?
चाइना।
चाइना। तो चाइना किस किस का नेबर देख लो, यहाँ से हिमाचल प्रदेश की भी नेबर चाइना, हिमाचल प्रदेश की भी जो बाउंड्री है चाइना से सेट होती है, और मतलब कि उत्तराखंड की भी जो बाउंड्री है वो किससे सेट होती है?
हिमाचल प्रदेश
चाइना से। ओके, तो आपने बता दिया हिमाचल प्रदेश की कैपिटल शिमला बता दी आपने, पंजाब की चंडीगढ़ बता दी, देन उत्तराखंड की देहरादून।
इसकी भी बता दी।
अब बताइए कि अगला बताइए आप, <clears throat> हरियाणा की कैपिटल क्या है?
दिल्ली।
हरियाणा की कैपिटल दिल्ली है।
हरियाणा की।
जी हाँ,
चंडीगढ़।
बिल्कुल सही। हरियाणा की कैपिटल भी चंडीगढ़ है। ओके, देखिए चंडीगढ़ जो है वो खुद में यूनियन टेरिटरी भी है और पंजाब और हरियाणा दोनों की ही कैपिटल है, तो चंडीगढ़ हरियाणा की भी कैपिटल है। ओके, देन इसके बाद न्यू दिल्ली, ये छोटी सी जगह जो आपको दिख रही है, देखिए दिल्ली केवल इतना सा है जितना आपको दिखाई दे रहा है, मैप में देखिए आपको समझ में आ जाएगा। ये हाँ वही, ये देखिए ये इतना सा है केवल दिल्ली।
न्यू दिल्ली खुद ही में है।
दिल्ली बहुत बड़ा स्टेट नहीं है, बहुत छोटा स्टेट है।
बहुत छोटा है।
इनफैक्ट मेरे ख्याल से इन, हाँ आई आई थिंक गोवा से भी छोटा होना चाहिए, बट राइट now मुझे कंफर्म जानकारी नहीं है, अभी देख लेंगे मैप में समझ में आ जाएगा।
गोवा से?
गोवा की अगर पोजीशन देख लेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा कि गोवा से छोटा है या बड़ा है। गोवा आने वाला थोड़ी देर में, जी हाँ गोवा से छोटा है।
गोवा से छोटा है।
ओके, तो चलिए बात करते हैं अब। तो दिल्ली तो खुद में ही स्टेट है, यूनियन टेरिटरी भी है और खुद में स्टेट अभी बन चुका है, स्टेट भी है मगर पूरा पूरे तरीके से स्टेट नहीं है, पूर्ण राज्य नहीं है दिल्ली।
यूनियन
और दिल्ली की कैपिटल, नेशनल कैपिटल भी दिल्ली है। ओके, तो उसकी तो बात ही मत करिए क्योंकि यूनियन टेरिटरी है, यूनियन टेरिटरी की कोई कैपिटल नहीं होती है। चलिए अब इसके बाद राजस्थान, राजस्थान की कैपिटल जयपुर।
जयपुर।
ये एरिया के मामले में इंडिया का बिगेस्ट स्टेट है। इसके बाद में नंबर है मध्य प्रदेश का, ठीक है ना।
हाँ। मध्य प्रदेश।
तो अभी ये मध्य प्रदेश से बड़ा है एरिया के मामले में। देन इसके बाद बताइए उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है?
उत्तर प्रदेश। लखनऊ।
लखनऊ, बिल्कुल सही। बिहार की कैपिटल,
पटना पटना पटना।
बिल्कुल सही, बिहार की कैपिटल पटना है। ओके, और आपको पता है उत्तर प्रदेश से नेपाल की बॉर्डर ज्वाइन होती है और बिहार से भी नेपाल की बॉर्डर ज्वाइन होती है।
उत्तर
ओके, देन इसके बाद आ, हमारा मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है?
भोपाल।
भोपाल। और गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर।
गांधीनगर।
देखिए तो मध्य प्रदेश के जो पड़ोसी स्टेट हैं कौन कौन है? महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है?
चंडीगढ़।
मुंबई।
मुंबई मुंबई।
महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है?
मुंबई।
मुंबई। ओके, देन इसके बाद एमपी का पड़ोसी कौन है? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर।
रायपुर।
ओके, छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? रायपुर। एमपी का पड़ोसी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, ओके, और कौन है? छत्तीसगढ़ है, महाराष्ट्र है और गुजरात भी है। थोड़ा थोड़ा सा टच है सबके साथ में। क्लियर हो गया ना? क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? चलिए अब बात करते हैं। देखिए महाराष्ट्र के साथ भी एमपी की बहुत बड़ी बॉर्डर शेयर होती है, होती कि नहीं होती है? बहुत बड़ी बॉर्डर एमपी के साथ भी शेयर हो रही है। देन झारखंड की कैपिटल बताइए क्या है?
रांची।
रांची, बिल्कुल सही बात है। वेस्ट बंगाल की कैपिटल कोलकाता, बिल्कुल सही बात है।
कोलकाता।
और इसके बाद देखिए वेस्ट बंगाल जो है ना, वेस्ट बंगाल जो है इस, इस तरीके से है, ये लंबा लंबा सा आपको दिख रहा है येलो कलर में, और ये देखिए इसके बीच में बांग्लादेश पूरा भरा हुआ है।
हाँ ये बांग्लादेश कहाँ आ गया?
बांग्लादेश मतलब पूरे तरीके से इंडिया के साथ हर तरफ से घिरा हुआ है एक तरीके से बांग्लादेश। ये देखिए ये जो बांग यहाँ से है, ये देखिए, मतलब आप ये देख लीजिए कि बांग्लादेश जो है एक तरीके से पूरा इंडिया के अंदर ही बसा हुआ है।
इंडिया के पूरा है ये।
हाँ, मतलब पूरे तरीके से इंडिया के अंदर ही,
ये बांग्लादेश इंडिया के साइड में कब से आ गया?
ये देखिए ये हमेशा से इंडिया के अंदर रहा है। ये देखिए ये बांग्लादेश है। यदि मैं इसको येलो कलर से या किसी अलग कलर से शेड कर दूं, अगर मैं इसको हाईलाइटर से शेड कर देता हूं, देखिए तो ये देखिए ये है बांग्लादेश, ये देखिए, और ये हर तरफ से जो है ये इंडिया से घिरा हुआ, देख रहे हैं आप लोग?
पूरा। हाँ।
हाँ, मतलब आगे भी इंडिया, पीछे भी इंडिया, ऊपर भी इंडिया, एक तरफ बस समुद्र है। ओके, तो ये बांग्लादेश की पूरे तरीके से इंडिया से घिरा हुआ, मगर फिर भी ये इंडिया से अलग है, एक अलग कंट्री है मगर इंडिया से अलग है। ओके, हाँ, चलिए अगला, अगला फिर अपने देखिए बिहार के ऊपर कौन है?
दूरी टाइप की
ना, नेपाल बैठा हुआ है बिहार के ऊपर, और यूपी के ऊपर नेपाल है।
बिहार के ऊपर नेपाल यूपी के ऊपर
नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की कैपिटल क्या है?
काठमांडू
काठमांडू। चलिए और बताते हैं। देन इसके ऊपर है हमारा पड़ोसी कौन है? भूटान। कौन है?
भूटान
भूटान। भूटान की कैपिटल क्या है? थिम्पू। क्या है कैपिटल?
थिम्पू
भूटान की कैपिटल क्या है?
थिम्पू
थिम्पू। भूटान की कैपिटल थिम्पू है। अब चलिए अगला, अगले स्टेट की बात करते हैं कुछ और। सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल बताइए।
सिक्किम
सिक्किम की कैपिटल गैंगटोक। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गैंगटोक है। ओके, ठीक है, सिक्किम की कैपिटल क्या है? गैंगटोक है, ठीक है ना। देन इसके बाद बताइए आप मुझे आसाम की कैपिटल।
दिसपुर
बिल्कुल सही, आसाम की कैपिटल देखिए, आसाम एक बड़ा राज्य है, उस तरीके मतलब नॉर्थ इंडिया में एक बड़ा राज्य है आसाम जो है, दिसपुर है। ओके, ये नॉर्थ ईस्ट कहलाता है। क्या कहलाता है?
North east
North east. Then Arunachal Pradesh की कैपिटल बताइए।
ईटानगर
बिल्कुल सही, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल ईटानगर है। आसाम की कैपिटल दिसपुर है।
दिसपुर मेघालय की शिलोंग
मेघालय की क्या है? शिलोंग, बिल्कुल सही है। नागालैंड की कोहिमा, और मणिपुर की?
नागालैंड कोहिमा मणिपुर की भुवनेश्वर
मणिपुर की इम्फाल। मणिपुर की इम्फाल, उड़ीसा की है भुवनेश्वर, मणिपुर की नहीं है, मणिपुर की इम्फाल है। मिजोरम की क्या है कैपिटल?
आगोवाल नहीं, आइजोल। मिजोरम की क्या है? Aizawl. Okay, A I Z A W L, Aizawl. समझ में आ गया? और इसके बाद जो है म्यांमार लग जाता है। सेवन, ये, ये स्टेट है, इनके बाद क्या लग जाता है?
म्यांमार
म्यांमार। एक कंट्री का नाम है म्यांमार, एक नई कंट्री, उसका नाम क्या है? म्यांमार, हमारी पड़ोसी कंट्री है। ओके, आई बात समझ में ना? इन स्टेट को, एक मिनट मेरी बात तो सुनिए।
म्यांमार खेलती है इंडिया।
आप देखिए यहाँ पर टोटल छोटे छोटे सात स्टेट हैं। कितने स्टेट हैं?
सात।
सात स्टेट। जैसे एक हो गया आसाम, मेघालय, त्रिपुरा।
आसाम मेघालय त्रिपुरा
त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला। क्या है?
अगरतला मिजोरम मणिपुर को कोहिमा नागालैंड नागालैंड
अगरतला। मिजोरम है ना, फिर मणिपुर, कोहिमा, ओके, नागालैंड। नागालैंड। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और अरुणाचल प्रदेश यानी कि सात। समझ गए? अरुणाचल प्रदेश यानी कि ईटानगर, इसकी राजधानी।
सात।
इनको बोलते हैं सेवन सिस्टर्स। क्या बोलते हैं?
सेवन
हाँ, इनको सात बहनें बोलते हैं भारत की।
क्यों?
ये सेवन सिस्टर्स ये एक ही जगह है, है ना, तो इनको सेवन सिस्टर्स स्टेट बोलते हैं, ठीक है ना। कौन कौन एक बार फिर से देख लीजिए, है ना।
मिजोरम
मिजोरम की कैपिटल आइजोल, मणिपुर इम्फाल, नागालैंड की कोहिमा, आसाम की दिसपुर, ओके, मेघालय की शिलोंग और अरुणाचल प्रदेश की कौन है?
आसाम आसाम की दिसपुर मेघालय शिलोंग अरुणाचल प्रदेश ईटानगर।
ईटानगर। समझ गए ना? आपको पता है मेघालय में ही सबसे ज़्यादा बारिश होती है। मेघालय में एक जगह पाई जाती है जिसका नाम है चेरापूंजी। क्या नाम है?
चेरापूंजी।
चेरापूंजी। वहां पर सबसे ज़्यादा बारिश हुआ करती है चेरापूंजी में। क्लियर हो गया?
इंडिया में कि पूरे वर्ल्ड में?
इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में भी सबसे ज़्यादा बारिश वहीं पे होती है। क्लियर हो गया?
अरे बाप रे।
चलिए अब बात करते हैं आगे स्टेट की। म्यांमार हो चुका है। देन इसके बाद उड़ीसा की राजधानी की बताइए। उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर, बिल्कुल सही।
Bhubaneswar.
उड़ीसा देखिए, उड़ीसा जो है बे ऑफ बंगाल से जुड़ा हुआ है।
Bay of Bengal.
उड़ीसा जो है, उड़ीसा पे बे ऑफ बंगाल का जो सी शोर है वहाँ पे लगा हुआ है।
Bay of
ओके, हाँ हाँ।
Myanmar खेलती है क्रिकेट।
और देखिए ये, ये इंडिया की जो है एक और ए, भारत का कहना चाहिए छोटा सा जगह है, यूनियन टेरिटरी है ना, जिसको हम बोलते हैं पांडुचेरी। क्या बोलते हैं?
पांडुचेरी।
हम्म, ठीक है, क्लियर हो गया ना।
बाप रे।
ये पांडुचेरी है, ठीक है ना, ये आंध्र प्रदेश के पास में आता है।
दिल्ली से भी
ओके, चलिए आंध्र प्रदेश की कैपिटल बोलिए।
आंध्र प्रदेश की हैदराबाद।
हैदराबाद, बिल्कुल सही बात है। और तेलंगाना की भी कैपिटल कितनी है?
हैदराबाद।
हैदराबाद। दोनों की कैपिटल हैदराबाद है, है ना। और देन इसके बाद छत्तीसगढ़ की रायपुर। कर्नाटका की कैपिटल बोलिए।
कर्नाटका की बेंगलोर।
बेंगलुरु, बिल्कुल सही। और तमिलनाडु की तो बता दी आपने, है ना, तमिलनाडु की क्या है?
तमिलनाडु चेन्नई चेन्नई।
चेन्नई, चेन्नई है। ओके, केरला की कैपिटल बताइए।
Thiruvananthapuram.
तिरुवनंतपुरम। देखिए बिल्कुल यहाँ पर ये जो सी लगता है यहाँ पर, ये इंडियन ओशियन है। कौन सा सी है?
Indian Ocean.
Indian ocean. और इस तरफ जो सी लगता है इसको बोलते हैं वे ऑफ बंगाल। क्या है ये?
Bay of Bengal.
बंगाल। ये ये जो सी है यहाँ पर ये वे ऑफ बंगाल है। ओके, एंड देन इसके बाद ये इंडियन ओशियन है। इंडियन ओशियन में देखिए भारत और श्रीलंका के बीच में ये छोटे छोटे जो पॉइंट पाए जाते हैं, है ना, ये यहाँ पे पूरा श्रीलंका है और ये छोटे छोटे दिख रहे हैं, ये श्रीलंका के छोटे छोटे पोर्ट हैं। ये वाइट वाइट कलर के दिख रहे हैं, ये श्रीलंका के छोटे छोटे पोर्ट हैं, मतलब श्रीलंका के लोग, पोर्ट मतलब द्वीप, हिंदी में द्वीप बोलते हैं, आइलैंड भी बोलते हैं उनको, हो ना, श्रीलंका के आइलैंड है।
हाँ। पोर्ट मतलब?
तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये ये जो सीन है ये राम सेतु कहलाता है। क्या कहलाता है ये?
राम सेतु अभी तक नहीं डूबा।
हम्म हाँ नहीं वो एक अलग बात है, डूबा कि नहीं डूबा है, बट ये जो एरिया है यहाँ से ये माना जाता है कि राम जी, भगवान राम जो थे, इस रास्ते को होकर के गए थे। तो यहाँ पर पुराने सेतु के स्कल्पचर दिखाई देते हैं, इसलिए थोड़े से dot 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 dot, क्योंकि वो पत्थर का जो रास्ता था वो अभी भी वहाँ पर है, समझ गए ना, इसलिए ये पूरा खाली नहीं है। जैसे यहाँ पे देखिए पूरा खाली है, बट यहाँ पे पूरा खाली नहीं है, हल्का सा आपको पत्थर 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 मिलेंगे थोड़े से।
नहीं है।
ओके, आ गया समझ में, क्लियर है? तो ये है हाँ केरल, केरल की राजधानी नाम तिरुवनंतपुरम।
तिरुवनंतपुरम।
ओके, देन इसके बाद आते हैं, देखिए यहाँ पर ये लक्षद्वीप है, ये इंडिया का, देखिए इंडिया का जो है लक्षद्वीप, ठीक है ना।
लक्ष्य।
हम्म ये देखिए एक दूसरी कंट्री है जिसका नाम है मालदीव। क्या नाम है ये?
मालदीव।
हाँ ये मालदीव है।
ये मालदीव
हाँ ये मालदीव के छोटे छोटे पोर्ट होते हैं, छोटे छोटे आइलैंड हैं, लोग घूमने के लिए यहाँ पर जाते हैं, यहाँ पे बहुत बीच वगैरह हैं, पिकनिक करते हैं लोग।
अजीब बीच है।
अब ये इंडिया का लक्षद्वीप है। क्या है?
ये ये कब से आ
लक्षद्वीप। हाँ तो ये लक्षद्वीप है। तो लक्षद्वीप बताइए, लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप की कैपिटल क्या है? कावरत्ती।
और
क्या है? कावरत्ती। तो इस तरफ इंडिया का लक्षद्वीप है, तो लक्षद्वीप कौन से सी में है? अरेबियन सी में है। किसमें है?
अरेबिया।
अरेबियन सी में। और पोर्ट ब्लेयर में यहाँ पर कौन सा है? अंडमान निकोबार। ये देखिए काफ़ी दूर है ये।
अंडमान का
हाँ ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड ये काफ़ी दूर है हमारे मतलब एरिया से, हमारी बाउंड्री से बहुत ज़्यादा दूर है ये, बट फिर भी यहाँ पे इंडियन टेरिटरी कहलाती है ये ये। तो ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, काफ़ी सारे आइलैंड हैं यहाँ पे, है ना। और इसकी कैपिटल क्या है? पोर्ट ब्लेयर। क्या है इसकी कैपिटल?
पोर्ट ब्लेयर। इसमें इंडिया क्यों लिखा?
हाँ कहाँ पे?
ये
हाँ क्योंकि ये इंडिया का है। किसका है ये?
इंडिया का कब्जा।
इंडिया का है। जी हाँ हाँ इसमें इंडिया का कब्जा है, ये इंडिया का है। तो ये पोर्ट ब्लेयर, ये जो है अंडमान निकोबार है, इसकी कैपिटल क्या है?
अंडमान।
पोर्ट ब्लेयर। और लक्षद्वीप की कैपिटल क्या है? कावरत्ती।
अंडमान निकोबार वो है वो, वो यूनियन
हम्म यूनियन टेरिटरी, बिल्कुल सही बात है, यूनियन टेरिटरी है। चलिए ये लोग लक्षद्वीप हो गया, लक्षद्वीप की कैपिटल कावरत्ती होगी। देन इसके बाद में देखिए यहाँ पर जो है ये है, यहाँ पर पांडुचेरी है, यहाँ पर कहीं पर इसमें बना नहीं एग्जैक्टली, यहाँ पर पांडुचेरी है जिसको आजकल पुदुचेरी बोलते हैं, पहले पांडुचेरी बोलते थे।
पांडिचेरी।
हाँ फिर पणजी, गोवा की कैपिटल क्या है?
ये गोवा की पणजी।
बिल्कुल सही बात है। देन इसके बाद ये देखिए, अब मैं बोलता हूँ दमन एंड दीव, दमन एंड दीव जो कि बताइए उसकी क्या है कैपिटल?
हवेली ये सॉरी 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 सिलवासा
सिलवासा, यस। तो ये देखिए दमन एंड दीव, दमन, दमन एंड दीव की कैपिटल दमन है, and I think Dadra and Nagar Haveli की कैपिटल सिलवासा होगी, जरा देख लीजिए।
दादरा दादरा एंड हवेली की सिलवासा।
दादरा, हाँ, दादरा एंड नगर हवेली की कैपिटल क्या है? सिलवासा। तो अंडमान निकोबार की कैपिटल पोर्ट ब्लेयर है, चंडीगढ़ की कैपिटल चंडीगढ़ है, दिल्ली की कैपिटल दिल्ली है, दमन दीव की कैपिटल दमन है, ये जो दमन दिख रहा है यहाँ पे।
दादरा एंड नगर है
ओके, तो ये सब के सब कहाँ पे हैं? ये गुजरात और जो एक तरीके से महाराष्ट्र की बॉर्डर जहाँ पे मिलती हैं कोने पे, ये सारे के सारे वहीं पर बैठे हुए हैं। ओके, हम्म,
दादरा एंड दादरा एंड नगर हवेली।
चलिए ठीक है। कावरत्ती कहाँ की है? कावरत्ती जो आपकी कैपिटल है वो है इसकी लक्षद्वीप की, ठीक है ना।
लक्षद्वीप की।
यस, तो ये हो गया है।
यूनियन टेरिटरी है।
अब देखिए कौन सा कुछ बच गया क्या हमारे पास? सारे हो गए आई थिंक, सारे स्टेट हो चुके हैं। ओके, हम्म,
वेस्ट बंगाल भी हो।
ठीक है ना, सारे स्टेट हो चुके हैं। तो एक बार फिर से मैं पढ़ देता हूँ। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर।
ईटानगर, हैदराबाद, दिसपुर, बिहार की पटना
ओके, आंध्र प्रदेश की हैदराबाद, असम की दिसपुर, बिहार की पटना, बिहार की बात की थी हमने, हाँ बिहार की बात हो चुकी है।
हाँ करी
ओके, गुजरात की गांधीनगर, हरियाणा की चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश की शिमला, कर्नाटक की बेंगलुरु, केरल की तिरुवनंतपुरम, मध्य प्रदेश की भोपाल, महाराष्ट्र की मुंबई, मेघालय की कैपिटल शिलोंग।
गांधीनगर, हरियाणा की चंडीगढ़, बेंगलुरु, केरल की तिरुवनंतपुरम, मुंबई, मेघालय की शिलोंग,
ओके, मेघालय की शिलोंग कैपिटल एग्जाम में आता है, याद रखिएगा। ओके, नागालैंड की, नागालैंड की कोहिमा है।
नागालैंड की कोहिमा,
ओके, मणिपुर की इम्फाल, मिजोरम की आइजोल, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर।
इम्फाल, आइजोल, ईटानगर, भुवनेश्वर, पंजाब, चंडीगढ़, राजस्थान जयपुर, तमिलनाडु चेन्नई,
ओके, उड़ीसा की भुवनेश्वर, पंजाब की चंडीगढ़, राजस्थान जयपुर, तमिलनाडु चेन्नई, चेन्नई, उत्तर प्रदेश की लखनऊ, पश्चिम बंगाल कोलकाता, मणिपुर की इम्फाल, त्रिपुर, त्रिपुरा, त्रिपुरा देखा हम लोगों ने, अगरतला।
लखनऊ, पश्चिम बंगाल कोलकाता, मणिपुर इम्फाल। नहीं, शायद नहीं देखा,
त्रिपुरा देखिए भाई, त्रिपुरा तो यहाँ पे दिख भी, ये दिख रहा है बीच में बैठा हुआ त्रिपुरा।
बिल्कुल नहीं देखा।
ओके, यहाँ पे त्रिपुरा बैठा है। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। क्या है त्रिपुरा कैपिटल?
अब लोगों ने कहा भी था त्रिपुरा को।
<coughs> हाँ, ये देखिए सेवन सिस्टर्स हैं, है ना।
सेवन सिस्टर में त्रिपुरा भी आती।
तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, बिल्कुल आती है, त्रिपुरा भी आती है। आसाम, मेघालय, गिन लीजिए हाथों पे, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, त्रिपुरा, मिजोरम चार हो गई, मणिपुर पाँच हो गई, नागालैंड छः हो गई और अरुणाचल प्रदेश सात हो गई।
असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर पाँच, नागालैंड, अरुणाचल
इनको सेवन सिस्टर्स बोलते हैं, ठीक है ना। यस, तो त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला।
अगरतला, सिक्किम की गैंगटॉक करें
सिक्किम की क्या? गैंगटोक। सिक्किम की गैंगटोक है। ओके, सिक्किम को लेकर के बहुत लड़ाई हो रही है, चाइना बहुत एग्रेसिव है सिक्किम को लेकर के, वो सिक्किम को अपना एरिया मानता है।
हैं
ओके, चाइना मानता है।
क्यों?
चलिए आगे, देन मिजोरम की क्या है?
आइजोल है,
आइजोल।
आइजोल, पटना, झारखंड की रांची,
गोवा की पणजी, झारखंड की रांची, उत्तराखंड की देहरादून, छत्तीसगढ़ की रायपुर और तेलंगाना की क्या है? हैदराबाद।
हैदराबाद
हैदराबाद दोनों की राजधानी है, तेलंगाना की भी और आंध्र प्रदेश की भी। क्लियर हो गया?
और छत्तीसगढ़।
हम्म, तो ये था आज हमारा पूरा मैप की नॉलेज। यहाँ पर हमने आपको पूरी मैप की नॉलेज दे दी है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये देखिए इंडिया की डायरेक्शन, ऊपर का पूरा एरिया जो है नॉर्थ है और नीचे का एरिया जो है पूरा साउथ है और यहाँ का एरिया पूरा ईस्ट है और ये एरिया क्या है वेस्ट में है।
North south east west
तो इंडिया के नॉर्थ में क्या पड़ता है, जम्मू एंड कश्मीर पड़ता है। इंडिया के ईस्ट में एग्जैक्टली नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा है, क्योंकि ईस्ट में कहा जाए तो बिल्कुल ईस्ट बिल्कुल बीच से निकलता है यहाँ से, ओके, ऐसा कुछ। तो ये थोड़ा नॉर्थ की तरफ चला जाता है, इसलिए इस पोर्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट। क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, जितनी ठंडी थोड़ी सी जगह है और साथ ही साथ में ईस्ट में भी पड़ती हैं, ओके।
north east north
देन इंडिया का वेस्ट वाला पार्ट जो आता है वो गुजरात है, है ना। इंडिया में वेस्ट में क्या पड़ता है, गुजरात पड़ता है।
Gujarat
एंड देन साउथ में क्या पड़ता है, वही तमिलनाडु पड़ता है।
Tamil Nadu Kerala.
साउथ में क्या पड़ता है, तमिलनाडु, केरला वगैरह ये साउथ में पड़ा करते हैं। तो दोस्तों ये थी मैप को लेकर के Yuvraj Batch से सारी जानकारी। आई होप आप लोग को बड़ा अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो ज़रूर कमेंट करिए और बताइए कि आपको कैसी लगी ये जानकारी। धन्यवाद, नमस्कार।